तो यह यहां इसपरश्ट कर लें कोगि इस गाथा में चार लोगों को दुस्मन बताया गया है चार लोगों को यह बताया गया है कि यह चार लोगों से खत्रा रहता है घंपद गाथा कथा 104 और 105 104 और 105 फाइब ये जो गातार कता है इसमें एक अनर्थ पूछने वाले की कता है अनर्थ का मतलब है बुरा पूछने वाला यानि जिसका अर्थ ना हो जो बुराई हो उसको पूछने वाला एक आता है इसको अनर्थ पूछक बोलते हैं जो पूछता है भगवान से आके कि आप हमेसा अच्छा अच्छा बताते क्या अनर्थ के वारे में जानता हैं हानी के वारे में जानते हैं नुकसान के वारे में जानते हैं कि कौन से नुकसान की चीज हैं कौन सी हानी की चीज हैं कौन सी नहीं करने चाहिए मैं वो पुछना आप से चाहता हूं उसके लिए मैं निवितन करता हूँ भगवान बुद्ध उसका आंसर देते हैं जवाब बताते हैं कथा में पहले आप गाथा सुन लीजिए फिर्म मैं कथा सुनाता हूँ ये दोनों जो गाथा हैं 104 औ 105 दोनों एक साथ आती है अत्ता हवे जितंग सेयो या चे आयंग इतरा पजा अत्त दंतस्से पोसस्से निच्चंग सैयत चारियो अत्ता हवे जितंग सेयो का मतलब है अत्ता माने खुद और हवे माने निश्टि जितंग माने जो जीत ले जीत को और सेयो माने स्रेष्ट यानि कि अपने आपको जीतना वास्तम में स्रिष्ठ है या चे आयंग इतरा पजा मतलब वा यानि इसके अतरिक अगर कोई परजा को जीतता है तो जो दूसरी परजा है अगर उसकी अपेश्चाकरत उसको जीतता है यानि किसी परजा को या लोगों को जीतने की अपेश्चाकरत अपने आपको जीतना ज्यादा स्रिष्ठ है अत दंतस्य पोसस्य का मतलब है अत माने स्वयम हो गया और दंत माने दमन और शांत करना हो गया के लिए यानि अपने लिए दमन करना शांत करना पोसस्य का मतलब है पोशक के लिए हैं यानि कि जो हम गरन करते हैं गरन करना अच्छा है यानि जो हम पोशक पदात खाते हैं इस तरह से गरन करना अच्छा है निचंग संयत चारियो निचंग माने निट्टे होता है संयत होता है ऐसा चारी का करने वाला ऐसा प्रुष वास्ता में संयत होता है और नियत होता है, अच्छा होता है, इसकोंकि यह दौनों साथ साथ ہیں, दूसरी है नेव देवो नेगंदवो, नेइमारो से है वमरा, नेव देवो चे गंदवो का मतलब है, ने एव, यानि ने ही तो उसको देव पराजित कर सकता है, नहीं गंदर्व, नहीं उसको वामर वामर का मतलब है जो बहार से आयोए वामर लोग है क्योंकि भारत के लोगों को तो समन बोलते है यहाँ यह जो सब्द है वामरा भी बोला जाता है वामर भी है और इसको बही मरा भी बोलते है और ऐसा का ऐसा ये पाली में लिया गया है तो आधे रह के साथ भी इसको ब्रहमनों भी बोलते हैं या ब्रहमा भी बोलते हैं ब्रहमनों भी बोलते हैं बेसी कलिए आधे रह का जो सब्द है वो पाली में है नहीं मगर वे चुकि वो लोग आधे रह के साथ बोलते थे जो भार से बाहर के आए जिनको समणा नहीं होते थे समण यहां यहां के लोग हैं तो यहां के लोग उनको वमण बोला करते थे वमण और वो लोग चुकि आधे रहका इस्तमाल करते थे तो वो अपने आपको ब्रह्मन बोलते थे और यहां के लोगों को शर्मन बोलते थे क्योंको उनको शे की आदत थी और रह लगाते थे साथ में तो इसलिए उनकी भासा में आधा शे और रह होता है और यहां के लोगों की भासा में आधा रह नहीं होता यह बुल्कुल इस पर समझ ले यहां के लोग अपने आपको समण बोलते थे उनको वमण और उधर के लोग यहां के लोगों को शेर्मन बोलते थे और अपने आपको बेर्मन या ब्रहमन बोलते थे तो आपको कोई भी पराजित नहीं कर सकता जितंग ए पराजितंग कईरा यानि कोई नहीं कर सकता कईरा पराजित आपको ना तो देव कर सकता है ना गंधर्व कर सकता है ना ही भामन कर सकता है और ना ही मार कर सकती है तथा रूपस से जन्तुनो तथा रूपस से मक्ता मतलब है इस रूप के लिए यानि इस प्रकार से जन तुनो माने जीव या जीवो यानि कि जो जीव है उसको कोई नहीं पराजित कर सकता जो अपने आपको पराजित कर लेता है अपेक छाकरत किसी और को पराजित करने के मुकाबले जो ये बुराईयां सारी छोड़ देता है उसको कोई पराजित नहीं कर सकता नहीं तो वमन कर सकता है जो बाहर से आएवे लोग हैं नहीं उसको मार कर सकती है जो अंदर की बुराई हैं नहीं उसको गंधर्व कर सकता है गंधर्व जो है वो कंधार के आसपास के लोग हैं उस से देव का मतलब है समण लोगों का जो देव है वो नहीं है तो यह इस परस्ट कर लें को कि इस गाथा में चार लोगों को दुस्मन बताया गया है चार लोगों को यह बताया गया है कि यह चार लोगों से खत्रा रहता है मगर अगर आप अपने मन को शुड़ कर लेते हैं सु दोरी नहीं करेंगे, आप अगर वेवचार नहीं करेंगे, आप अगर हत्या नहीं करेंगे, आप अगर जोट नहीं बोलेंगे, तो देव हो या वमण द्रामण हो, या मार हो और या गंदर हो, इन चारों मैंसे कोई भी आपको कभी भी पराजित नहीं कर सकते, आपकी जीत न आपकी विजय को हारम बदल सकते हैं मगर तब ही बदल सकते हैं जब आप पांच बुराईयां यानी पांच सील को छोड़ देंगे जब आप पांच सील का पालन नहीं करेंगे तब ये मार सकते हैं सच्चे आदमी को, अच्छे आदमी को इन में से कोई छू भी नहीं सकता कथा इस पर कार रही कि अनर्थ पूछने वाले ने भगवान बुद्ध से जब कहा तो भगवान बुद्ध ने उसको जवाब दिया कि वो हानी और लाव के वारे में सब जानते हैं सूरे उदे होने के बाद यानि संराइज होने के बाद में सोना और या खाली बैठे रहना अनर्थ है यानि कोई भी व्यक्ती क्योंकि उस समय सूरे उस समय लाइट तो होती नहीं थी क्या सिर्फ दीपक होता था जो भारत के समय लोग थे उन्होंने दीपक बनाया तो दीपक की लाइट बहुत कम होती थी इसलिए जतना भी काम करना है वो दिन में करना है तो अगर कोई दिन को गवाएगा तो इसका मतलब वो जीवन को गवाएगा तो सूरज की रोसनी होने के समय यानि के सूरज निकलने के बाद में कोई आदमी अगर सो रहा है या कोई आदमी अगर बैठा हुए खाली तो इसका मतलब वो अनर्थ है नुकसान है हानी है लंबे समय तक कर कोई धन धानने को समाल कर रखे लंबे समय तक धानने का मतलब है क्योंकि उस समय जो धानने होता था धन होता था वो जो ग्रेंस होते थे धाने बोलते हैं ग्रें को यानि कि दाने को वो दाल के दाने हो सकते हैं चावल के ग्यहूं के जोंके किसी की बो सकते हैं तो लंबे समय तक कोई अगर उनको रखता है चुपा के या समाल के रखता है तो वो सर जाते हैं बेकार हो जाते है ना तो वो खाये जाएंगे फिर और ना ही वो खित में बूने के काम आएंगे इसमें यह वो कहते हैं कि लंबे समयते गर कोई धानने धान रखना के धन और धानने दोनों का मतलब वहाँ पर ग्रेंज हैं चावल हैं, डाल हैं, ग्यहू हैं तो लंबे समय तकार कोई रखता है तो वह बेकार हैं। आज के संदूर में भी कह सकते हैं कि लंबे समय तकार कोई आदमी अपनी पूझी को स्टॉप करके रखता है अपने पैसे को जम्मा करके रखता है तो वो VALUE हो जाते हैं। D value का मतलब है कि जैसे आपने एक लाख रुपया बैंक में जमा किया आज और आज एक लाख रुपय का दो तोले सोना आता है यानि कि 20 ग्राम सोना आता है तो जब आप 10 सल बाद एक लाख रुपय का सोना लेने जाएंगे अगर उसमें हवा लगती रहा है रोटिसन होता रहा है तो वो बलते रहते हैं अच्छे रहते हैं फिर वो कहते हैं कि रात में यात्रा नहीं करनी चाहिए यह अनर्थ होता है क्योंकि रात में यात्रा करने के बहुत सारे दोस्त बताएं हानी बताएं उन्होंने कोई भी घटना रात में हो सकते हैं कोई रात में काली सक्तियां सक्तिसाली हो जाती है तो वो अनर्थ है क्योंकि आपकी अपनी पत्नी है और दूसरी और उसमें उल्जा रएगा और आप पुरे मन से काम नहीं कर पाएंगे ना खेत में ना दुकान में ना घर में और आपका मन हमेसा विचलित रहेगा आपका पैसा भी जाएगा आपका समय भी जाएगा आपकी जट भी जाएगी आपका समाजिक वैलू भी खतम होगी आपका परिवार की वैलू भी खतम होगी इस प्रकार वो अनर्थ बताके फिर पूछते हैं कि तुम क्या करते हो पुछक पूछने वाले तुम क्या करते हो तो वो कहता है कि मैं तो जुगा खेलता हूँ दुद्ध खेलता हूँ दुद्ध बोलते हैं उसको तो वो पूछते हैं किया जब आप दुद्ध खेलते हो तो क्या हमेसा जीतते हो आप कि नहीं कभी मैं जीतता हूँ और कभी मैं हारता हूँ तो भगवान बुद्ध कहते हैं फिर ऐसा खेलो कि आप हमेसा जीतो तो वो पूस्ता है कि ऐसा कौन सा खेल है जिससे हम ऐसा जीते हैं तब भगवान बुद्ध उसको ये गाथा नंबर 104-105 उसको बताते हैं कि अपने आपको जीतना और अपने आपको सुद्ध करना ऐसा जीत है जिसको कोई नहीं हरा सकता ना ही देव हरा सकते हैं ना ही भामन हरा सकते हैं वामन हरा सकते हैं ना ही मार यानि मच्चो और मिर्टु हरा सकती है और ना ही गंधर भठा हरा सकते हैं यह आपकी जीत है यह हमेसा अजे रहेगी इसको कोई नहीं हरा सकता इसलिए आप ये पांच बराई छोड़ देजिए जो पांच बराई जीवन में आपको हराती है ऐसा करके वो इस का अथा को बताते हैं और मैंने इसकी गता आपको बताई है यहाँ अगर आप ध्यान दे तो वो दुद्ध खेलता है जुआ खेलता है जुआ खेलने की जो सबसे एक कमाल की बात है वो यह है कि जुआ खेलने वाला जीवन में कभी नहीं जीतता जुआ खेलने वाला हमेसा जीतता है यानि कि अगर एक जुवा घर है और जुवा घर में वो जुवारी खिलाता है तो वो अपनी जगे देता है उनको सुविधाय देता है इसको आज की समय में आप कैसी नो समझ सकते हैं या उसके पास गया यानि किसके पास गया हाणने ऑर जो जीत रहा है उसके पास पासमें जाता है तो अगली वार वो 2000 में से या तो 500 हर सकता है या 1000 रुपे लेके आने वाला जब भी जाएगा जीतेगा हरेगा मगर जो खिला रहा है उसकी एक निश्चित रकम बीच बीच मों से मिलती रहती है जैसे वो हर बार खिलाने का 10 रुपिया काड़ता है तो 10 रुपे अग जीतेगा भी नहीं सरकारी जुआ भी होता है जहां लाटरी लगती है लाटरी में क्या होता है आपने 10 रुपे की टिकेट खे दी जिसमें आपको 10 रुपे मिलने है गर नंबर आ गया तो तो वो क्या कहता है कि आपको 10 में से 9 रुपे मिलेंगे यानि आपने 10 रुपे लग दस नहीं मिलेंगे, आपने लगाई दस थे, मिले नो, एक रुपे लोट्री का टिकेट खिलने वाले ने काट लिया, और दस वार अगर आप जुआ खेलेंगे, तो हर वार एक रुपे काटेगा, दस का नोट उसका हो जाएगा, ऐसे ही सारी दुनिया का पैसा सिर्फ उनके प कैसे खरिदफ़ोटक्त होती है, जैसे आपने कोई कमपणी बड़ाईए और कमपणी में आपने अपने आपको सेंसस में या जो जहाँ आपका शेयर मार्किट है, उसके अंदर आपने उसको रिश्टर करा दिया, अब उस शेयर बिखता है, यानि जो शेयर मार्णी हिस्सा है वो बिखता है company में से कोई हिसा आपको नहीं मिलने वाला है सिर्फ एक हवा में value चलती है कि मेरे पास इस company के 100 हिस्से हैं और एक हिस्से की value 100 है बताओ तुम्हें कितने चाहिए तो वो कहता है कि मैं company के 10 हिस्से लेना चाहता हूँ तो 10 की कीमत पहरे अगर 100 है तो वो 110 रुपर में खैद लेगा तो बेशने वाले को 10 रुपर फाइदा हो गया company ऐसी की ऐसी रहती है company के शेर खुद बढ़ते रहते हैं वो कभी भी डाउन हो के समय में सारी दुनिया के शेर market डाउन हो गए तो वो पैसा हवा के हवा में ही खतम हो गया जैसा बढ़ा था तो जुए से हमें से बचके रहना चाहिए क्योंकि जुए कभी भी सगा नहीं हो सकता आपका नहीं हो सकता जुए उसका सगा रहेगा जो जुए को खिलाता है जो जुवे के जुवे घर का मालिक है उसका सगा रहेगा क्योंकि पैसा कट-कट के सारा उसको मिलता रहता है और ये ध्यान देना कि जुवा खलाने वाला कभी जुवा नहीं खिलता वो कभी दाव नहीं लगाता अगर वो लगाएगा भी तो आपको उकसाने के लिए दिखाने के लगाएगा जुवा घर वाला एक साल में चार जुवे घर बना लेता है और जुवा खिलने वाले के चार घर के साल में एक घर रह जाता है फिर उसकी इस्तिती भीक मागने की आती है फिर वो अपना घर मकान बेचता है अगर आप पुरानी किसी कालपनी कथा में जाएंगे तो वहाँ तो लोगों ने अपने परिवार को भी जुए के दाप पर लगा दिया है यहाँ भी घरनाए घर्टी है उससे पेड़ना लेगे कि लोग अपने परिवार में जो परिवार के लोग हैं उनको जुए में बेच आते हैं अपना घर मकान फिर अपने आपको भी बेच आते हैं और फिर चोरी चकारी कराब सुर करते हैं फिर शराब करते हैं एक जुवा सारे जितने भी पापकरम है उनको करा देता है इसलिए अगर आप जुवा खेलते हैं या जुवा खेलने की सोच पी रहे हैं तो जुवा कभी जिंदगी में मत खेलना क्योंकि जुवा खेलने वाले का कभी नहीं होता ये mathematical math का सिधान्त है दस में से आपको 9 मिलेंगे एक नहीं मिलेगा यानि दस में से 10 कभी नहीं मिलते हर वार एक कटेगा तो दस वार में आपका 10 रुपिया चला जाएगा धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को gift में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में चाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सका है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ रितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामी उन्थियं पी बुद्धं सेण गच्छामी दूथियं पी बुद्धं सेण गच्छामी दूथियं पी धम्मं मर्सेण गच्छामी दूथियं पी बुद्धं सेण गच्छामी दूथियं पी जंगं सेण गच्छामी दोखियं पी संगं सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी दोखियं पी संगं सर्णं कच्छामी तरतियं पी संगं सर्णं कच्छामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखाप दिंग स्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखाप दंग स्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखाप दिंग स्माधियामी